एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक मेहनती किसान रहता था, उसका नाम रामू था। वह अपने खेतों में दिन भर काम करता था और अपने परिवार को प्यार देता था। एक बार रामू ने एक बीज लिया और उसे अपनी खेत में बो दिया। वह बारिश की प्रतीक्षा करने लगा, लेकिन बारिश नहीं हुई। रामू को चिंता होने लगी क्योंकि बीज को पानी की जरूरत थी। रामू ने दूसरे किसानों से मदद मांगी, लेकिन किसी के पास भी पानी नहीं था। रात के समय जब रामू अपनी खेत में था, वह एक तालाब देखा। उसने सोचा कि वह तालाब का पानी अपने बीज को पहुंचा सकता है। रामू ने तालाब के पास एक नल खुदाई और पानी को अपनी खेत में पहुंचाने लगा। धीरे धीरे उसकी खेत में बहुत सारा पानी जमा हो गया। उसके बीज ने पानी पी लिया और बड़े होकर एक सुंदर पौधा बन गया। रामू खुश हुआ और खुदा से धन्यवाद दिया कि वह ने उसे एक तालाब दिया और उसकी मेहनत को सफल बनाया। कहानी का मोरल यह है कि मेहनत का फल मिलता है। हमेशा मेहनत करें और धैर्य रखें, क्योंकि संघर्ष के बावजूद हमारे प्रयास सफल हो सकते हैं। रामू की कहानी हमें यह सिखाती है कि हमेशा कोशिश करना और निरंतरता से काम करना हमें सफलता तक पहुंचा सकता है।